हेलो फ्रेंड तो दिवाली आ गई है तो दिवाली के लिए मैं यहाँ पे दो स्पेशल और झटपट बनने वाली मिठाई आपको बताऊँगी। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने 250 ग्राम पनीर ले लिया है और उसको कद्दूकस कर लिया है और यहाँ पे मैंने मिल्क पाउडर ले लिया है। तो मिल्क पाउडर मैंने 10 वाला ले लिया है, अगर आपके पास बड़ा वाला हो तो आप कोई सा भी मिल्क पाउडर यहाँ पे डाल सकते हैं। और यहाँ पे मैंने एक कटोरी, छोटी कटोरी से ले लिया है चीनी। तो चीनी को मैंने यहाँ पे पीस लिया है बिल्कुल महीन और इसको क्या करेंगे हम मिक्स कर लेंगे और ये बिना गैस जलाए हुए बनके तैयार हो जाती है मिठाई और बहुत ज़्यादा टेस्टी भी लगती है। मार्केट में ये बहुत ज़्यादा महँगी मिठाई मिलती है। यहाँ पे मैंने बिल्कुल सरल तरीके से आपको बताया है। तो यहाँ पे देख सकते हैं अच्छे से जो हमारा है वो मिक्स हो चुका है और यहाँ पे हम बना लेंगे छोटे-छोटे बॉल इसका। और जो बॉल है ना बिल्कुल हमें ज़्यादा दबाना नहीं है हाथ से, बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से हमें गोल गोल घुमा के बना लेना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं बहुत आसानी से जो है बॉल बनके तैयार हो चुका है। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, सारे बॉल ऐसे ही बना के तैयार कर लेना है। और यहाँ पे मैंने ले लिया था केसर, दूध में भिगो लिया था पहले से और यहाँ पे इसको ऊपर से हम इसका डेकोरेशन कर देंगे। और ये देखिए हमारा जो पनीर का लड्डू बनके तैयार है। और यहाँ पे दूसरी मिठाई के लिए मैंने ले लिया है एक कप बेसन और थोड़ा सा और बेसन मैंने यहाँ पे ले लिया है। और बेसन को जो ना मैंने पहले छन्नी से छान लिया है। छन्नी से छानने से होता है कि बहुत हल्का बेसन हो जाता है। तो यहाँ पे जितना हम बेसन लेंगे ना उतना ही हमें घी लेना है। तो घी से हम थोड़ा-थोड़ा घी डालेंगे और इसको फेंटते रहेंगे। इसका हमें ज़्यादा पतला मन नहीं बनाना है बैटर। यहाँ पे देख सकते हैं न ज़्यादा पतला है और न ज़्यादा गाढ़ा है, मीडियम है। और उसी कप से मैंने डेढ़ कप जितना हमने बेसन लिया है ना उतना ही हमें चीनी भी लेना है। और यहाँ पे हल्का सा पानी, एक चम्मच जो हम खाना खाते हैं वो उससे एक चम्मच से पानी डालना है। और एक तार की हमें चाशनी बनानी है। तार इतना करना है कि टूट भी जाए तो कोई बात नहीं है। और यहाँ पे लगातार चलाते रहना है। और जो हमने बेसन का घी का बनाया था बैटर, अब यहाँ पे हम डाल देते हैं। और यहाँ पे आपको ध्यान देना चाहिए कि ये हमें ना लगातार चलाना है, इसको छोड़ना नहीं है। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमने जो इसको है अच्छे से यहाँ पे डाल दिया है और अच्छे से अब इसको हम चलाएंगे। और इसको हम क्या करेंगे, जब तक हमारा बेसन है भून न जाए, इसमें से अच्छी खुशबू न आ जाए, तब तक इसको हम चलाते रहेंगे। तो बीच-बीच में हमें क्या करना है ना, थोड़ा सा हमने घी बचा लिया था तो यहाँ पे देख सकते हैं थोड़ा-थोड़ा हमें घी डालते रहना है। या तो आप किसी की मदद ले लें या आप खुद डालें, लेकिन यहाँ पे किसी की मदद लें तो सही रहता है, क्योंकि यहाँ पे जो है बेसन वो जलना नहीं चाहिए और इसको हमें लगातार चलाना है। आप ये देख सकते हैं जितना ही इसको हम चलाएँगे ये बिल्कुल हल्का होता जाएगा और इसका जो मिठाई है बहुत अच्छी बनके तैयार होती है और जालीदार बनती है। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमने जो कप में एक कप बचाया था उसमें हमने सारा डाल दिया है और यहाँ पे मैंने एक सेट कर दिया था, टिफिन ले लिया था, आप कोई सा भी बर्तन ले सकते हैं। और यहाँ पे हमने जो है उसमें बटर पेपर लगा लिया है। अगर आपके पास बटर पेपर नहीं है तो आप घी भी लगा सकते हैं अच्छे से। और यहाँ पे हमें क्या करना है, टिफिन को जैसे पटकना उटकना कुछ भी नहीं है, सेट नहीं करना है हमें, बिल्कुल ऐसे ही जैसे हम डाल देंगे वैसे ही छोड़ देना है ठंडा होने के लिए। तो यहाँ पे मैंने ठंडा होने के लिए इसको रख दिया था, मैंने फ्रिज में नहीं रखा था, बाहर ही ऐसे रख दिया था। और यहाँ पे देख सकते हैं अच्छे तरीके से जो है सेट हो चुका है। और अब इसका क्या करते हैं, बटर पेपर हम निकाल देते हैं। यहाँ पे आसानी से बटर पेपर निकल भी जाता है, कोई दिक्कत नहीं होती है। और देख सकते हैं बिल्कुल जाली पड़ गई है इसमें। तो ये मिठाई मैंने झटपट बनाया था घर पे, फटाफट बना लिया था बन के तैयार। तो मैंने सोचा कि आप मैं शेयर भी कर दूं, दिवाली भी आ गई है। तो ये देख सकते हैं हमारी घर पे जो है मिठाई बनके तैयार हो गई है फटाफट। और आप भी घर पे ही बनाएं, बाहर की जो है बहुत ज़्यादा इसमें मिलावट भी रहती है। तो ये मिठाई आप घर पे आसानी से बना सकते हैं, कम समय में और कम सामान में ये घर के चीज़ों से बनके तैयार हो जाती है। तो कैसी लगी वीडियो, अच्छा लगे तो चैनल को।